हेलो एब्रीवन, स्वागते आप लोगों का मेरी यूटूब चैनल LWT जॉप में Ministry of Social Justice and Empowerment Government of India के अंतरगर्त National Institute of Social Defense में वेकेंसी निकाली गई है जिस में graduate किसी भी सब्जेक्ट से या फिर post graduate आपका किसी भी social science subject से आपने किया है तो आप यहाँ पर apply कर सकते हैं salary काफी अच्छी रहने वाली है salary 60,000 पर मन्त यहाँ पर रहेगी सभी राज्ये जो है इसमें apply कर पाएंगे age limit जो है बहुत सारी post है किसी में age 45 year है अधिकतम age और किसी में जो है 50 साल है तो चलिए देख लेते हैं official website पर कैसे जो है इसमें आविदन करना रहेगा और qualification जो है हर post के लिए अलग-अलग है तो देख लेते हैं 21 pages की जो है यह PDF file है जिसमें बहुत सारी post पर vacancy आई है तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं name of the post consultant की substance abuse prevention में इसमें जो है post graduate आपने social science में social work में, sociology में, psychology में किया है या criminology में किया है तो आप यहाँ पर apply कर पाएंगे 40 वर्स तक के candidate अभी detail में हम देखेंगे पहले post देख लेते हैं उसके बाद यहाँ पर consultant की ही post है ये और इसमें जो है social science अगर master degree आपने social work MSW से किया है तो इसमें preference मिलेगी post graduate degree आप किसी भी social science subject से है 50 वर्स तक के candidate इसमें apply कर पाएंगे next जो vacancy है ये national help line for senior citizen इसके अंतरगत post graduate degree आपका किसी भी any discipline from a recognized university in social science ठीक है और और भी अच्छी बात रहेगी अगर आपने master social work MSW आपने किया है इसमें उम्र जो है 50 year है next देखें transgender welfare के अंदर consultant की जो vacancy है इसमें भी post graduate social science में, social work में, sociology में, psychology में, gender studies में या criminology में आगे vacancy है जिसमें graduate किसी भी subject से किसी भी subject से आपने graduation की है तो आप जो है इसमें consultant की जो post है establishment में apply कर सकते हैं इसमें उम्र जो है 45 year है तो अलग-अलग उम्र है आप देखें किसी में 40 year किसी में 45 year किसी में 50 year है ठीक है salary जो है वो अभी हम देखेंगे यहां next ये भी post का नाम एक ही है लेकिन ये अलग-अलग department है तो इसमें graduate किसी भी discipline से ठीक है तो बहुत सारी post है आप देखें commerce वाले candidate भी apply कर सकते हैं graduate in commerce में जहां पर आप लोग accounts की जो है शलाहा देंगे इसमें 45 येर है law graduate वाले भी apply कर सकते हैं legal में national coordinator के लिए apply कर सकते हैं इसमें post graduate आपका होना होगा social science में social work, sociology, psychology उसके बाद consultant राजभासा की post है तो इसमें post graduate हिंदी हिंदी में ठीक है या फिर diploma आपका है translation में next देखें graduate अगर आपने social science से किया है आप post graduation आपने नहीं की है केवल graduation की है social science में social work में sociology में या psychology में तो भी आप apply कर सकते हैं junior consultant के लिए इसमें 30 वर्स है उंग्र ये धियान में रखना है salary इसमें जो है 35,000 रहेगी यदि graduate हैं आप और यहां देखें अगर आपने graduation किसी भी subject से किया है किसी भी arts, commerce, science तो यहां पर भी जो है आप तीन post है junior consultant की इसमें apply कर सकते हैं 40 वर्स तक के candidate elder line में junior की जो post है इसमें degree any discipline in social science preferably master in social work MSW से किया तो और भी अच्छा रहेगा आप लोगों के लिए ठीक है तो यह बहुत सारी post है 21 pages की यह PDF फाइल है यानि यहां पर जो vacancy आई है तो इसमें arts, commerce, science उसके बाद जो है यहां पर mission manager की जो vacancy है एक post है तो इसमें post graduate किसी भी discipline से पसपन प्रतिशत marks के साथ उपर जितने भी vacancy देखी हमने तो वहां पर कोई भी percentage नहीं मांगा ठीक है यहां percentage मांग लिए office assistant की vacancy है तो इसमें bachelor degree मांगा गया है तो bachelor degree के लिए जो है salary 35,000 आप देख रहे हैं ठीक है अब जो है यहां पर सबसे एहम बात क्या है कि यह जो vacancy है यह जारी की गई है national institute of social defense की तरफ से और job location आपकी क्या रहेगी तो plot number z2 sector 10 द्वारिका न्यू डेली न्यू डेली से यह vacancy है यह जितने भी vacancy आई है यह सब ही जो है contractual बेस पर रहेगी official website का link यह रहा इसमें जो है qualification के साथ में work experience भी जो है इसमें मांग रहे हैं जैसे की consultant की जो vacancy है इसमें लगबग जो है 3 साल का आपके पास जो है जिस भी department में आप apply करेंगे तो उसमें आपका 3 साल का जो है अनवव जैसे की इसमें 3 साल का post qualification work experience in the areas of drugs abuse prevention ठीक है तो इसमें आपका अनवव है और salary आप देखें कि अगर आपके पास 3 से 5 साल का अनवव है तो 50,000 पर month salary रहेगी अगर आपके पास 5 साल का अनवव है इसमें तो 60,000 salary रहेगी ठीक है और contract basis पर रहेगी अब कितने समय तक के लिए आपको रखेंगे क्योंकि यहां पर यह लिख रहे हैं क्यों form apply करेंगे आप तुस्ते पहले सारी जानकारी आपको होनी चाहिए purely contract basis initially for a period of 6 month अभी 6 महीने के लिए तो रख रहे हैं लेकर उसके बाद जो है आगे बढ़ाएंगे कितना बढ़ाएंगे तो वहाँ आप काम करेंगे तब ही जो है पता चलेगा ठीक है यहाँ पर दूसरा जो है इसमें social science किसी भी subject से अगर आपने कर रखा है post graduate है तो 3-5 साल का जो है सभी में 3-5 साल का अनुवब है तो 50,000 परमन salary रहेगी और यह fixed salary रहेगी बिल्कुँ और 60,000 जो है वो 5 साल के अनुवब के साथ में रहेगी ठीक है किसी भी post के लिए आप अपलाए करें ठीक है यह आप देखें तो यहाँ पर देखें आप transgender welfare की दरफ से जो vacancy है तो इसमें 3 साल का आपके पास जो है इसमें अनुवब रहेगा तो इसमें अनुवब यानि फ्रेशर जो है इसमें अपलाए नहीं कर सकते यह आप देखें ज़रूरी है जिस भी पोस्ट के लिए आप अपलाए करें जर्नल एड्मिन प्लानिंग के लिए जो है ग्रेजुईशन मांगी है और 45 इयर इसमें है एज 3 साल का अनुवब जो है आपका इस फील्ड में होना चाहिए ठीक है सेलरी आप देख सकते है अब चलिए देख लेते हैं कोई भी वेकेंसी होती है तो मुझे लगता है कि ऐसे कैनी रेट जो की गौर्मेंट जॉब की तयारी कर रहे हैं और कुछ अर्ण भी करना चाहते हैं कुछ समय के लिए तो क्यों ना ऐसे वीडियो भी बनाए जाएं जहां पर वेकेंसी कुछ टाइम पिरिट के लिए होती है और सेलरी काफी अच्छी रहती है क्योंकि ये तो हम भी जानते हैं कि जो भी गौर्मेंट जॉब की तयारी कर रहे हैं उनके लिए पैसों की कितनी एहमियत होती है ठीक है तो सेलरी तो है काफी अच्छी आप देख लें अगर आप कर सकते हैं क्योंकि 6 महीने का ही कॉंट्रेक्ट ये बता रहे हैं इसमें और वर्क एक्सपिरेंस जो है इसमें आप देखें जूनियर कंसल्टेट का जो एक पोस्ट है जिसमें ग्रेजुएट किसी भी डिसिप्लिन से आपने किया है और एक्सपिरेंस आपका कहीं का भी रहा है प्राइवेट सेक्टर का गौर्मेंट सेक्टर का एक साल का ठीक है तो आप जो है बिल्कुल अप्लाइ कर दें इसमें इसमें 35,000 सेलरी रहेगी के लिए क्वालिफिकेशन तो पोस्ट ग्रेजुएशन किसी भी सब्जक्ट से है 50% मार्क के साथ में लेकिन जो है इसमें अनुवब बहुत अधिक मांगा गया है 10 साल का अनुवब ओफिस असिस्टेंट के लिए बैचलर डिग्री वाले 2 साल के वर्क एक्स्पिरेंस के साथ आविधन कर सकते हैं चाहे आपने किसी भी सरकारी या गैर सरकारी में आपने काम किया है कंप्यूटर पर तो आप इसमें जो है आविधन कर सकते हैं ठीक है? यह पूरी वैकेंसी थी जैसे ही नीचे आएंगे आप 20 pages तक तो पूरा जो है notification ही है 21 page पर जो है application format है अब यहाँ पर ध्यान दें application form मैंने आप लोगों को दिखा दिया इसी notification के सबसे नीचे है उसे आप लोगों को fill करना है अपने जितने भी document है educational document mark sheet experience certificate जो भी है सभी attest करने है application form के साथ में 21 दिन के भीतर आप लोगों को भेज देना है envelope के उपर जिस post के लिए आप apply कर रहे हैं उसका नाम जरूर लिखें भेजना है आपको dy director national institute of social defense z2 sector 10 द्वारिका न्यू डैली 110075 यह address है ठीक है ध्यान रखना है address जो है यहाँ पर बिल्कुल सही तरीके से आप देखकर लिखेंगे नोटिफिकेशन चेक करने के लिए official website पर चले आए यह link आप लोगों को provide कर दिया जाएगा इसी वीडियो के नीचे description box में जैसे ही आप आते हैं national institute of social defense की official website पर यहाँ आपको वैसे ही running में दिखेगा filling of various post of ठीक है तो आप जो है इस पर click कर लेंगे नहीं तो आप vacancy section है इस पर click कर लेंगे कहीं पर भी आप click करें और यह देखिए यहाँ पर download details of vacancy तो यहाँ click here करना है आप लोगों को और यह जो है पूरा विज्यापन 21 दिन के अंदर अंदर जो है वो आप लोग भेज दें अगर आप भेजने के इच्चुक हैं अगर आप six months के लिए जो है यहाँ पर job करना चाहते हैं चले मिलेंगे next वीडियो में next vacancy के साथ में थैंक यू